Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 12 और 13 दिसंबर के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। सो फ्रेंड्स, आज काफ़ी सारी न्यूज़ हम कवर करेंगे क्योंकि दो दिन का हमें current affairs को कवर करना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, आपके लिए हेल्पफुल लगे आपके एग्जाम के लिए, तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करें वीडियो को, जिससे हमें मोटिवेशन मिले बहुत सारी, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो चलिए एक मोटिवेशन कोट के साथ वीडियो की शुरुआत करती हैं। आज देखिए क्या है, happiness is not the absence of problems, it is the ability to deal with them. देखिए हैप्पीनेस यानी खुशी सिर्फ ये नहीं है कि हमारी लाइफ में प्रॉब्लम नहीं है, है ना, इस चीज़ को हम खुशी नहीं कह सकते। खुशी वो होती है कि हमारे अंदर एक एबिलिटी है कि अगर हमारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम भी है ना, हम उसके साथ डील कर सकें, है ना। तो कभी आपने ऐसा देखा भी होगा कि जब मान लीजिए कोई लाइफ में ऐसी प्रॉब्लम हो गई और जब उसके साथ डील कर लेते हैं, हम उस प्रॉब्लम को ओवरकम कर लेते हैं, तो एक अंदर ना एक अलग सी ही खुशी मिलती है, उसे हम कहते हैं ट्रू हैप्पीनेस। तो कभी भी प्रॉब्लम से घबराएं ना, कभी भी ऐसा ना सोचे कि अरे ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मैं इसे सॉल्व नहीं कर सकता, क्योंकि कुछ भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज देखिए कौन सा दिन हमें पढ़ना है। सबसे पहले है इंटरनेशनल माउंटेन डे। तो ये दिन 11 दिसंबर को मनाते हैं। इस बार की इसकी थीम है देखिए सस्टेनेबल माउंटेन टूरिज्म, याद रखेंगे बिल्कुल। और ये सेलिब्रेट होता है, इसको क्यों करते हैं भाई, माउंटेन्स की इम्पोर्टेंस के बारे में अवेयरनेस को पैदा करने के लिए, लोगों को समझाने के लिए दिन मनाया जाता है। पहली बार ये दिन 2003 में मनाया गया था। तो सिंपली आपको बस पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखो, अगला दिन है इंटरनेशनल डे ऑफ न्यूट्रलिटी। तो ये दिन 12 दिसंबर को मनाया जाता है। अच्छा, 12 दिसंबर को अब अगर हम बात करें, जो न्यूट्रलिटी है वो डिफाइन करता है as a legal status which arise when the state decide not to take part in any armed conflict. मतलब ये इस चीज़ को परिभाषित करता है या ये चीज़ तब उत्पन्न होती है जब राज्य जो है वो किसी भी, मान लीजिए कोई आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट हो गया, उसमें भाग नहीं लेने का निर्णय लेता है। और यूएन जनरल असेंबली के द्वारा डिक्लेयर किया गया 12 दिसंबर को कि 12 दिसंबर को as a international day of neutrality celebrate किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे डे। आगे देखो, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे, ये भी आपका 12 दिसंबर को होता है। थीम है इस बार की leave no one behind when it comes to health, invest in health systems for all. तो ये आपकी क्या रही इस बार की थीम रही। ये सुनिश्चित करता है, ये अपॉर्चुनिटी देता है कि सभी के पास जो है वो हेल्थ केयर या सभी जो है वो एक्सेस कर सकें हेल्थ केयर को, है ना। तो इस चीज़ को इंश्योर करता है, इस चीज़ के अवसर प्रदान करता है। सो ये दिन ध्यान रखिएगा। तो ये थे हमारे आज के डेज एंड थीम्स जो हमें कवर करनी थी। अब चलिए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, US president Joe Biden elevated whom to a new position making him head of the White House office of presidential personnel. तो भाई किसे राष्ट्रपति पद के आप कह लो कि प्रमुख बनाते हुए एक नए पद पर पदोन्नत किया, इनमें से वो कौन है, यहाँ हमें उसका आंसर करना है। तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा गौतम राघवन। सो गौतम राघवन जो है वो आ, आपकी उनको पोजीशन दिया गया है, एक न्यू पोजीशन दी गई है head of the White House office में। तो इन्होंने रिप्लेस किसे किया है फ्रेंड, तो ये ध्यान रखिएगा इन्होंने कैथरीन रसेल को रिप्लेस किया है, जिन्हें अपॉइंट किया यूनिसेफ में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पद के लिए। तो उनका प्लेस खाली हुआ, उनके प्लेस पे कौन आए, गौतम राघवन आए उनके प्लेस पे। He was the first employee. भाई देखो बाइडन uh, जो बाइडन हैरिस ट्रांजिशन टीम है ना, उनके द्वारा अपॉइंट किए जाने वाले ये पहले एम्प्लॉय थे, जहां उन्होंने राष्ट्रपति की नियुक्तियों के उप प्रमुख के रूप में कार्य भी किया था। सो इनका नाम ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्पज से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, who became the first Indian origin flight surgeon of SpaceX. तो फ्रेंड यहाँ हम लोगों से पूछा है कि स्पेस एक्स के पहले भारतीय मूल के फ्लाइट सर्जन कौन बनी है, नाम है इनका अनिल मेनन। सो अनिल मेनन बनी है। तो ये देखिए स्पेस एक्स का, ये स्पेस एक्स के फर्स्ट फ्लाइट सर्जन है और ये हेल्प करेंगे to launch the company's first human to space during NASA space demo two mission. भाई देखो इसमें पहले जो ये जो मिशन है ना, इसमें ह्यूमंस को स्पेस में भेजा जा रहा है, तो वहाँ पे पूरा मेडिकल सपोर्ट देने के लिए उस मिशन के दौरान ये पहले फ्लाइट सर्जन होंगे। अब यहाँ पे दो कंपनीज की बात आई है, नासा और स्पेस एक्स। देखो नासा की स्थापना हुई 1958 में, हेडक्वार्टर है इसका वॉशिंगटन डीसी में और इसके एडमिनिस्ट्रेटर है बिल नेल्सन। स्पेस एक्स की बात करते हैं तो स्पेस एक्स शुरू हुआ था 2002 में, इसके फाउंडर और सीईओ है एलन मस्क और इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में। तो क्वेश्चन आर वेरी इंपॉर्टेंट। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है नीति आयोग ने पार्टनरशिप करी है इनमें से किसके साथ टू लॉन्च कॉन्वोक 2021-22। तो यहाँ पे बात करते हैं नीति आयोग ने किसके साथ पार्टनरशिप करी है। Friend answer is Bharti foundation. तो भारती फाउंडेशन के साथ करी। अब कॉन्वोक क्या है? कॉन्वोक देखिए एक राष्ट्रीय शोध संगोष्ठी यानी नेशनल रिसर्च सिंपोजियम है, जिसका उद्देश्य होता है कि शिक्षा को प्रदान करना, है ना। इसका एम होता है कि एजुकेशन को इम्पार्ट करना और जो इसकी क्वालिटीज़ को किस तरीके से हम स्ट्रेंथन कर सकते हैं, मजबूत बना सकते हैं, जो जो चैलेंजेस आते हैं उन सभी चैलेंजेस को भी एक तरीके से उनका समाधान करना, ये होता है कॉन्वोक। इसके दौरान जो टीचर्स होंगे, स्कूल के टीचर्स हो गए, जैसे जो प्रिंसिपल या गवर्नमेंट स्कूल के प्रिंसिपल हैं, उनको एनकरेज किया जाएगा ताकि वो इन सभी चीज़ों का यूज़ कर सकें and they can share their micro research papers, है ना। तो इससे क्या होगा, जो एजुकेशन है वो और ज़्यादा क्वालिटी उसकी स्ट्रॉन्ग रहेगी और उसको उसमें सुधार करने में मदद मिलेगी। जो जो प्रॉब्लम्स आती हैं सामने उन सभी के समाधान में भी यहाँ पर मदद मिलेगी। तो ध्यान रखिएगा, नीति आयोग के द्वारा इसको किया गया। तो अब नीति आयोग, नीति आयोग की शुरुआत आपको पता है 2015 में हो, हुई थी और नीति आयोग जो है वो इस premier policy think tank, government के थिंक टैंक की तरह ये काम करता है और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर हैं जिन्होंने शुरू किया है मिल्क प्राइस इंसेंटिव स्कीम को। ये योजना शुरू करी है उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा। अब देखिए कुछ न्यूज़ मैं आपको उत्तराखंड से रिलेट करवाती हूँ ताकि हम पुरानी न्यूज़ों को रिवाइज़ कर सकें। तो उत्तराखंड के गवर्नमेंट के मतलब उत्तराखंड में सबसे बड़ा एरोमेटिक गार्डन जो है वो इसको ओपन किया गया है। इसके अलावा इंडिया का जो सबसे हाईएस्ट हर्बल पार्क है इसका इनॉग्रेशन भी आपका कहाँ पे हुआ है, उत्तराखंड स्टेट में। उत्तराखंड की सरकार के द्वारा पहला अर्थक्वेक मोबाइल एप्लीकेशन को अनवील किया गया था। इसके अलावा एक और ध्यान रखिएगा कि उत्तर इंडिया का पहला क्रिप्टोगैमिक गार्डन, क्रिप्टोगैमिक गार्डन इसका इनॉग्रेशन भी कहाँ पे हुआ था, उत्तराखंड में ही इसका इनॉग्रेशन किया। और उत्तराखंड की सरकार के द्वारा वात्सल्य योजना की शुरुआत करी गई थी, जो कोरोना के टाइम पे जो अनाथ बच्चे थे उनकी मदद करने के लिए वात्सल्य योजना को भी शुरू किया गया था। तो फ्रेंड्स ये उत्तराखंड से हमें ध्यान रखना है। अब इस क्वेश्चन की बात करते हैं मिल्क प्राइस इंसेंटिव स्कीम की। देखो इसमें क्या होगा, एक तरीके से डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र स्कीम है। इसमें जो अमाउंट होगा इस स्कीम के तहत वो डायरेक्टली जो बेनिफिशरीज होंगे, है ना, जो लाभार्थी होंगे उनके अकाउंट में डायरेक्टली वो अमाउंट भेज दिया जाएगा। तो स्टेट गवर्नमेंट टारगेट कर रही है यहाँ पे to spend four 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 point six two crore रुपए का, ताकि ओपन कर सके 500 मिल्क सेल सेंटर को उत्तराखंड में। तो इससे उन जो आपके लिए जो बेनिफिशरीज़ हैं, जो लाभार्थी हैं ना, उनको काफ़ी ज़्यादा इस स्कीम से मदद मिलेगी। बात करते हैं यहाँ पे उत्तराखंड स्टेट की। देखिए उत्तराखंड स्टेट में की दो कैपिटल हैं। फर्स्ट कैपिटल is Dehradun जो कि विंटर कैपिटल है, और समर कैपिटल है गैरसैंण। अभी यहाँ पे देखो गवर्नर भी अपॉइंट हुए हैं हाल फिलहाल में, जनरल गुरमीत सिंह। इससे पहले बीबी रानी मौर्य थी। चीफ मिनिस्टर यहाँ के हैं Pushkar Singh Dhami. Skeleton lake very important है ना, स्केलेटन लेक बहुत ज़्यादा पूछते हैं, और ये रूपकुंड लेक भी इसको कहते हैं। यहाँ पे भीमताल लेक है, नैनीताल लेक, नौकुचिया, सातताल, ये सभी आपके कहाँ पे हैं, उत्तराखंड में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है देखिए, कौन से स्टेट का हैदरपुर वेटलैंड है जिसको मान्यता दी गई है under the 1971 Ramsar conservation on wetland. तो इसको अभी मान्यता दी गई है कौन सी स्टेट में है, तो फ्रेंड ये है आपका कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में। नाम ध्यान रखिएगा, हैदरपुर वेटलैंड। देखिए अभी आपको याद हो को कुछ टाइम पहले अगस्त के महीने में ही चार नई साइट्स को रामसर साइट्स में ऐड किया गया था। मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। उसमें थी पहली सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो कि आपका है हरियाणा में, और इसके अलावा आपको याद होगा भिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी हरियाणा में है, और Thol lake, Thol lake wild life sanctuary ये आपको गुजरात में मिलेगा, और इसके अलावा बदवाना वाइटलैंड भी कहाँ, गुजरात में। तो दो साइड गुजरात से थी, दो आपकी हरियाणा से थी, जिसको रामसर साइट्स में इंक्लूड किया गया था। ये याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो अब देखिए हैदरपुर वेटलैंड को मिला के अब टोटल 47 हो गए हैं आपके इंडिया में रामसर साइट्स। और उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो इससे मिला के उत्तर प्रदेश में अब 9 रामसर वेटलैंड्स हो गए हैं। आप देख लीजिए, नवाबगंज है, इसके अलावा पर्वतीय आगरा बर्ड सेंचुरी, समन और Samaspur bird sanctuary, Santi bird sanctuary, Sarsai Nawar झील, सुर सरोवर और अपर गंगा। तो ये 8 हो गए और सात नवा हो गया आपका हैदरपुर वेटलैंड। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश से 9 ध्यान रखो, टोटल इंडिया में 47 हो गए। रामसर कंजर्वेशन कन्वेंशन की बात करते हैं तो 1971 में स्टेबलाइज हुआ था और 1975 से ही लागू होना शुरू हो गया था। इंडिया में कब से आ, कब साइन अप किया है रामसर कंजर्वेशन में, तो इंडिया ने 1 फरवरी 1982 को साइन किया था। ठीक है, तो इंडिया का ईयर भी ध्यान रखो और आ, वैसे रामसर कन्वेंशन कब हुआ था ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए फिर इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में अगला देखो क्या बोला है, कौन सी स्टेट है जिसने टॉप किया है in the India skill report 2021 जिसको वी बॉक्स के द्वारा रिलीज़ किया गया। तो इसमें महाराष्ट्र स्टेट के द्वारा इसमें इस, इस रिपोर्ट में टॉप किया गया। अब देखो बात करते हैं इस रिपोर्ट की, तो इसकी पहले थीम क्या है देखो, rebuilding and re engineering the future of work.
इसमें भारत में प्रतिभा की मांग और आपूर्ति से मेल खाने के लिए जो काम हो गया, शिक्षा है, कौशल है, उस भविष्य के उसके बारे में एक पूर्ण रिपोर्ट है कि किस तरीके की जो मांग बढ़ती चली जा रही है ना, उस मांग को एक तरीके से आ, मेल करने के लिए कि जो मांग है किस जो हम उसके साथ उसको मैच कर सकते हैं, तो वर्क हो गया, एजुकेशन हो गया, स्किलिंग हो गई, तो इसके बारे में पूरी एक रिपोर्ट है जिसमें महाराष्ट्र स्टेट के द्वारा टॉप किया गया है और सेकंड पे है उत्तर प्रदेश और तीसरे पे है केरला। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको चलिए आगे बढ़ने से पहले कुछ न्यूज़ बता देती हूँ जो हम महाराष्ट्र से याद कर सकते हैं। तो देखो, सबसे पहली न्यूज़ ध्यान रखिएगा कि अभी हाल ही में महाराष्ट्र की गवर्नमेंट के द्वारा सलमान खान को अपना कोविड वैक्सीन एम्बेसडर डिक्लेयर किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो ये ध्यान रखिएगा। महाराष्ट्र की गवर्नमेंट एक एमओयू साइन किया है आरएमआई के साथ for technical support in electronic vehicle policy के लिए, तो ये याद रखिएगा। इसके अलावा महाराष्ट्र जो है वो पहली स्टेट बनी थी जिसने खुद का वाइल्ड लाइफ एक्शन प्लान को पास किया था, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है, महाराष्ट्र की गवर्नमेंट के द्वारा मिशन कवच कुंडल लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट is Maharashtra का ही एक प्रोडक्ट है जिसे हम कहेंगे वाइट ऑनियन, ठीक है, तो ये एग्रीकल्चर प्रोडक्ट वाइट ऑनियन जिसे क्या मिला था हाल ही में जीआई टैग इसको दिया गया था। महाराष्ट्र की गवर्नमेंट के द्वारा वुमेन्स के लिए मिशन वात्सल्य योजना को शुरू किया था। देखो, वात्सल्य योजना उत्तराखंड में भी शुरू हुई थी, लेकिन वो बच्चों के लिए थी, तो दोनों में फ़र्क है। अगर वुमेन्स का है तो आप महाराष्ट्र मार्क करके आओगे, तब आप उत्तराखंड मार्क नहीं करोगे। महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा राजीव गांधी अवार्ड की शुरुआत की गई थी फॉर आईटी सेक्टर के लिए। इसके अलावा एक और न्यूज़ ध्यान रखिएगा कि महाराष्ट्र की गवर्नमेंट के द्वारा mission oxygen self reliance scheme को भी स्टार्टअप किया गया था और महाराष्ट्र में ही फ्रेश फ्रूट केक्स जो मूवमेंट है वो भी शुरू हुआ था। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम जो भी स्टेट हमारा हुआ करेगा उससे जो जो न्यूज़ हम कवर कर सकते हैं उन सभी न्यूज़ को हम कवर ज़रूर किया करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following state has been its approval for setting up a Buddhist university? तो इनमें से कौन सा राज्य है जिसकी सरकार ने बौद्ध विश्व विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए अपनी स्वीकृति दे दी है? तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। तो त्रिपुरा की गवर्नमेंट अब भाई बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी को स्टेबलाइज करेगी और स्टेट गवर्नमेंट ने इसके लिए बहुजन हिताय एजुकेशन ट्रस्ट को भी एक आप कह लीजिए एक लेटर दे दिया है कि वो यूनिवर्सिटी को सेटअप करना चाहते हैं। स्टूडेंट फ्रॉम 31 कंट्रीज जिनको चांस मिलेगा to study as well as वो रिसर्च कर सकते हैं Buddhist literature, culture and tradition के ऊपर। तो यहाँ पर सिर्फ इंडिया ही नहीं बाकी और भी कंट्रीज से जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे एजुकेशन ले सकते हैं, उनको एक मौका दिया जाएगा यहाँ पे स्टडी करने का। अब बात आती है फ्रेंड देखो त्रिपुरा स्टेट की, तो यहाँ आप देख सकते हैं बहुत छोटा सा स्टेट है त्रिपुरा जो तीन ओर से बांग्लादेश के साथ घिरा हुआ है। ध्यान रखिएगा स्टेट एनिमल है यहाँ का फायर्स लीफ मंकी और स्टेट बर्ड है green imperial pigeon. National park में ध्यान रखो क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क और एक है रासबरी नेशनल पार्क। डैम में एक ही आपको याद रखना है यहाँ पे गुमती डैम है जो कि गुमती रिवर पर ही बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीएम ऑफ which state जिन्होंने इनॉग्रेट किया है स्टेट का पहला institution of driving and traffic research. तो फ्रेंड किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के पहले ड्राइविंग और यातायात अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे छत्तीसगढ़। देखो छत्तीसगढ़ में इसको बनाया गया अटल नगर नवा, जिसको हम नवा रायपुर भी कहते हैं, और इस संस्थान में जो है वो सुजुकी कंपनी के जो ट्रेनर्स, एक्सपर्ट ट्रेनर्स हैं, उनके द्वारा यहाँ पे ड्राइविंग का, ड्राइविंग ट्रेनिंग दी जाएगी। साथ ही साथ में महिलाओं को जो ट्रांसजेंडर हो गए या फिर जो डिसेबिलिटी पीपल हैं, दिव्यांगजन हैं, उनको स्पेशल डिस्काउंट के साथ ड्राइविंग सिखाई जाएगी। तो सिर्फ यही नहीं कि अच्छे खासे लोग यहाँ पे सीख सकते हैं और ऐसा कुछ नहीं, यहाँ पे सब लोगों को यहाँ पे परमिशन दी जाएगी, आपके अपॉर्चुनिटी दी जाएगी कि वो ड्राइविंग को सीख सकती हैं। तो ये इंस्टीट्यूशन कहाँ पे खुला है? छत्तीसगढ़ में। अब पहले बात करते हैं छत्तीसगढ़ से कुछ स्कीम्स की। तो देखिए छत्तीसगढ़ की सरकार के द्वारा इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन शुरू किया गया, वो भी किस चीज़ को यूज़ करके? काउडंग को यूज़ करके। और Dhanvantari generic medical store scheme को भी शुरू किया गया छत्तीसगढ़ राज्य में। यहाँ का नेशनल एनिमल है वाइल्ड वाटर बफेलो और स्टेट बर्ड है यहाँ की, सॉरी नेशनल एनिमल नहीं, स्टेट एनिमल, स्टेट बर्ड है कॉमन हिल माइना। नेशनल पार्क में इंद्रावती है, कांगेर वैली, गुरु घासीदास जिसे संजय नेशनल पार्क भी कहते हैं। डैम्स में जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट डैम है तो आपको एक दुधावा डैम याद रखना है जो कि महानदी रिवर के ऊपर बना हुआ है, और एक हास्ते बांगो डैम, ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए विच ऑफ द फॉलोइंग जिसके साथ मिलकर वसाई विकास सहकारी बैंक लिमिटेड ने एक स्ट्रेटेजिक अलायंस की अनाउंसमेंट करी है, यानी रणनीतिक गठबंधन की घोषणा करी। तो Kotak Mahindra general insurance company limited के साथ मिलकर वसई विकास शहरी बैंक ने इसकी घोषणा करी है। इस समझौते के साथ जो बसई बैंक है वो अपने नेटवर्क में जो उनके कस्टमर्स हैं, तो कोटक जनरल इंश्योरेंस के जितने भी इंश्योरेंस हो गए, चाहे वो जनरल हो या हेल्थ इंश्योरेंस है, वहाँ पर उनको जो डिस्काउंट्स वगैरह हो गए उनको ऑफ़र करेगा हमने अपने कस्टमर्स को। तो ये पूरा का पूरा अलायंस है जो कि दोनों के साथ स्टार्टअप किया गया। इसके बाद देखो, which edition of UNICEF was celebrated in 2021? 2021 में यूनिसेफ ने अपना कौन सा संस्करण बनाया है? तो ये बनाया है सेवेंटी फिफ्थ। बात यहाँ पे आती है देखिए यूनिसेफ की, तो इस बार की जो इसकी थीम रही वो रही to help children to recover from interruption and learning losses experience through the pandemic in the last two years. तो ये थीम रही। और यूनाइटेड नेशन जनरल एजेंसी की 1946 में स्थापना हुई है। ये दिन मार्क करता है the establishment of the United Nation Children Fund की जो यूनिसेफ है इसकी शुरुआत हुई इसी दिन को ये मार्क करता है और इस बार सेवेंटी फिफ्थ नंबर का इसको सेलिब्रेट किया गया। इसके बाद है who among the following has been appointed as a next executive director of UN Children's Agency UNICEF. तो आपको याद होगा कि कैथरीन रसल का नाम मैंने स्टार्टिंग में बताया था, क्योंकि इनके प्लेस पर जो है वो अपॉइंट किए गए थे, क्योंकि इन्होंने अपना प्लेस जो हेड ऑफिस है वाइट हाउस उसमें खाली किया था और ये अब अपॉइंट की गई है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर किसकी, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन एजेंसी की, यूनिसेफ की। और इसी के साथ देखिए गॉर्डन ब्राउन की बात करते हैं तो ये डब्ल्यू एच ओ के एम्बेसडर बने हैं फॉर ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग में। धृति बनर्जी आपको याद होगा ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो है वो डायरेक्टर अपॉइंट की गई है। अलका उपाध्याय को अपॉइंट किया गया है एज अ चेयरपर्सन किसका, National Highway Authority of India का। तो ये भी आप लोग साथ ही साथ में ज़रूर ध्यान रखें। जो कैथरीन है इन्होंने जो सक्सीड किया है देखिए हेनरिटा फोर को। यूनिसेफ की स्थापना 1946 में हो गई थी और इसका हेडक्वार्टर है यूएसए की न्यूयॉर्क सिटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, who has been awarded the 2021 Ramanuj Prize for Young Mathematician? ये प्राइज़ मिला है प्रोफेसर नीना गुप्ता को। तो प्रोफेसर नीना गुप्ता को इस प्राइज़ से सम्मानित किया गया और ये अवार्ड दिया गया उनके आउटस्टैंडिंग वर्क जो उन्होंने एफाइन एल्जेब्रिक ज्योमेट्री और कम्यूटेटिव एल्जेब्रा में जो उनका उत्कृष्ट काम रहा है उस काम के लिए उनको ये अवार्ड दिया गया है। और प्रोफेसर नीना गुप्ता तीसरी वुमेन है जिनको रामानुज प्राइज़ मिला है। तो इम्पॉर्टेंट है, इनका नाम ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसके बाद है हूँ अमंग the following जिनको अवार्ड मिला है Kalinga literary women writer award. तो वुमेन्स में अवार्ड दिया गया है किसे, दिव्या दत्ता को। तो दिव्या दत्ता को वुमेन्स में मिला। वहीं देखिए कलिंग लिटरेरी इंटरनेशनल अवार्ड की बात करते हैं तो ये मिला है अरुण कमल को। तो इसमें काफ़ी अलग अलग अवार्ड्स दिए गए हैं, मैं आपको और भी बताऊंगी, सब ध्यान रखिएगा। ये जो कलिंग लिटरेरी फेस्टिवल हुआ था जिसमें अवार्ड दिए गए हैं, ये इस बार कौन सा एडिशन था? एट्थ एडिशन था और इसको इनॉग्रेट किया गया था उड़ीसा के टूरिज्म मिनिस्टर ज्योति प्रकाश पाणिग्रही ने भुवनेश्वर में इसको इस, इस समारोह का उद्घाटन भी किया। कुछ अदर अवार्ड देखिए जो इसी में ही दिए गए हैं, जैसे तमल बंदोपाध्याय को बेस्ट राइटर का अवार्ड मिला है इन इकोनॉमिक कैटेगरी। उनकी बुक थी Pandemonium the great Indian banking tragedy. इसी में चिल्ड्रंस लिटरेचर सेक्शन में सुधा मूर्ति को सेलेक्ट किया गया उनकी बुक ग्रैंड पेरेंट्स के लिए। और आगे देखिए वेस्ट बंगाल के फॉर्मर गवर्नर हैं गोपाल कृष्ण गांधी, इनको सिलेक्ट किया गया for his book on Mahatma Gandhi. तो ये सभी भी इसी में ही है, आपके कलिंग अवार्ड्स में ही है, याद रखिएगा। अब मैंने कुछ अदर अवार्ड्स भी दिए हैं ताकि हम और रिवीजन कर सकें। जैसे हाल ही में अभी बालकृष्ण दोषी जी को R I B A royal gold medal award दिया गया फॉर आर्किटेक्चर के लिए। बांग्लादेशी फेरोज़ फैज़ा बीथर को 2021 का चेंज मेकर अवार्ड दिया गया है। नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड अगर हम बात करें 2020 की तो ये एस वी सरस्वती को मिला और 2021 का दिया गया भानुमति घीवाला को। तो मैं बार बार बहुत सारी बातें आपको रिवाइज़ कराती चलती हूँ ताकि कुछ भी चीज़ आप भूलें ना एग्ज़ाम में जाने से पहले। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 11 दिसंबर को किसकी जयंती के रूप में 11 दिसंबर मनाया जाता है? तो देखिए फ्रेंड आंसर हो जाएगा सुब्रमण्यम भारती। तो सुब्रमण्यम भारती जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है 11 दिसंबर को। ये एक पोएट, सोशल रिफॉर्मर, साथ ही साथ फ्रीडम फाइटर थे तमिलनाडु स्टेट से, और इनको कंसीडर किया जाता है one of the greatest Tamil literary figures में, है ना। कुछ इनकी पॉपुलर इनका वर्क रहा है, जैसे कोयल पट्टू हो गया, कनन पट्टू, ये सब तमिल्स में आप मिल, को मिलेगा। पंचली सबैथम जो 1912 में इनके द्वारा लिखा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, who won the gold medal in the men's 67 category at the Commonwealth Championship जो कि कहाँ ताशकंद में हुई। तो 67 कैटेगरी में मेंस की गोल्ड मेडल जीता है इंडिया के जेरमी लाल रिंगुंगा ने। तो ये ध्यान रखिएगा, ये इंडियन है और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। ऑल्सो इन्होंने इसी के साथ एक नेशनल रिकॉर्ड भी बना दिया। ये जो चैम्पियनशिप हो गई है ताशकंद में कॉमनवेल्थ, ये बर्मिंघम में 2022 में जो कॉमनवेल्थ गेम होंगे उसके लिए एक क्वालिफाइंग इवेंट है ये चैम्पियनशिप। तो यहाँ से कोई जो जो जीतेंगे वो क्वालिफाई कर जाएंगे कॉमनवेल्थ गेम जो कि 2022 में होंगे।
तो ये थी आज के हमारे सारे वीडियो। सॉरी मैंने रिवीजन क्वेश्चंस दे नहीं रखे क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी और काफ़ी सारे क्वेश्चंस आज कवर करने थे। तो आप लोगों से सैटरडे क्वेश्चन पूछा था कि no tobacco day, world no tobacco day कब आता है? इकतीस मई को, और इसकी थीम थी कमिट टू क्विट। उसके बाद पहली एशियन कंट्री जिसने प्लास्टिक पैक्ट को लॉन्च किया वो इंडिया ही है। तो नेहा जायसवाल एंड आशुतोष दुबे का आज कमेंट रखा है हमने। तो आज के क्वेश्चन भी देखिए। तो क्वेश्चन है बुक एंड ऑथर से। अगर आपने बुक एंड ऑथर की दो वीडियो जो अपलोडेड है वो नहीं देखी तो क्या कर रहे हैं यार, ज़रूर देखिए। बुक एंड ऑथर से आपको एक अलग प्लेलिस्ट भी बनाई गई है ताकि आपको ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े। उस प्लेलिस्ट में अभी तक जितनी बुक्स रिलेटेड वीडियो हैं वो सब है और अब आपको जनवरी से कराई जा रही है स्टार्टिंग से बुक्स। तो अब आप इजीली पूरा पूरा का पूरा रिवीजन कर सकते हो अपना एक साल का। आ, पहली बुक देखी है री इन्वेंशन, ये बुक किसने लिखी है ये बताइएगा, और द लास्ट फॉर मिनट ये बुक किसने लिखी। और ये सारी बुक आपको ट्रिक से याद करवाई जा रही हैं ताकि आपको बहुत आसानी होगी एग्जाम में जाके आंसर को मार्क करने में। तो सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करी जाती हैं, बस आप अपना जो लव एंड सपोर्ट दे रहे हैं वो ज़रूर देते रहें, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिलती है और भी बेहतरीन काम करने की। तो चलिए इसी के साथ आज के इस वीडियो क्लास को यहाँ पे एंड करते हैं। मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this session.